बिग बॉस OTT सीजन 2 की क्वीन और जलक दिखला जा सीजन 11 की विनर मनीशा रानी को लेकर एलविश यादव ने फाइनली तोड़ी चुपी और ISPL क्रिकेट ली में दिया बड़ा बयान मनीशा को कॉंग्रेचुलेशन कहने पर जिस पर सबसे ज़्यादा बवाल मच रहा था उस पर अब सारे हीटर्स को दे दिया एलविश ने ऐसा जवाब तो इस वीडियो के साथ आप भी बने रही है अन्ते तक दोस्तो एलविश यादव और मनीशा की जोड़ी को जहां पर ए जोग एमोशनली आपसे जुड़ जाते हैं खास करके अगर आप एलविश जैसे हो तो एलविश और मनीशा का जो रिष्टा है जो दोस्ती है जो इन दोनों के बीच में जो फ्लर्टिंग वाला जो गेस्चर देखने को मिला था उसको लोगों ने बहुत पसंद किया था औ और वाकी में अगर आप दोस्त हो तो दोस्त की तरक्की से आपको सबसे ज़्यादा खुशी मिलनी चाहिए इसको लेकर बार बार एलविश को लोग टार्गेट कर रहे थे एलविश को भर भर के हेट मिल रहा था इंस्टाग्राम पर यूट्यूब पर हर तरफ एक ही सवाल पुछा जा रहा था कि क्या उन्होंने मनीशा को कॉंग्रेचुलेशन विश किया है या फिर नहीं और इस पर आप फानली एलविश ने क्या कुछ कहा है मैं चाहूँगा यह चोटी सी क्लिप है तो इसको एक बार को आप जरूर सुनिए तो जी हाँ जो लोग कॉंग्रेचुलेशन की बात कर रहे थे एलविश ने खुद कह दिया है कि उन्होंने कॉंग्रेचुलेशन विश कर दिया है मनीशा का जो इंटर्वु जलक का था वो इंटर्वु मनीशा के उस रात का था जब मनीशा शोकु जीती थी और एलविश उनको बाद में कहा है तो यहां पर भी लोग बहुत सारे चीज़ जज़ करेंगे लेकिन वाकई में एलविश और मनिशा की जो दोस्ती है भले ही सोशल मीडिया पर ना दिख रही हो लेकिन आफ कैमरा भी आज भी वैसी है जैसा कि लोग एकस्पेक्ट कर रहे थे कि बिग मनवर फारुकी के साथ एलविश यादव नजर आये हैं जहां पर मनवर वसेस एलविश बहुत बड़ी लड़ाई हुई है सोशल मीडिया पर बहुत बार जब बिग बॉस में मनवर फारुकी थे तब भी कुछ लोग मनवर को सपोर्ट कर रहे थे कुछ लोग एलविश को तो उन सब का भरम भी तूट गया है एलविश और मनवर के बीच में ऐसा कोई गिला शिक्वा नहीं है जो आज के वीडियो जो सूशल मीडिया पर पिक्स निकल कर आ रही है उससे ये बाते साफ हैं तो मनिशा के फैंस एलविश या फैंस फाइनली एलविश के इस बयान से काफी जादा खुश हैं आप बताना कमेंट बॉक्स में आपका क्या है ओपीनियन और इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीचे